राधे राधे, आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है हमारी ये गाउन टाइप साड़ी, ठीक है? तो आज हम इसकी cutting, stitching, इसका नाप कैसे लेंगे वो हम देखेंगे। तो ये मैंने पूरी एक साड़ी में से बनाई है जो हमारे साढ़े पाँच मीटर की साड़ी है। तो इसका ब्लाउज भी इसमें अटैच है, साड़ी हमारी बिल्कुल भी तैयार नहीं करी हुई थी। अगर आपके पास भी कोई भी घर में साड़ी पड़ी है तो आप उसका बना सकते हैं। कोई भी, कई साड़ी हमारे पास ऐसे होती हैं जो हम अच्छे से हमारे से बांधी नहीं जाती हैं, तो उसको आप बना सकते हैं। आप इसको गाउन टाइप में पहन सकते हैं, साड़ी की तरह भी इसको पहन सकते हैं। तो आप घर में भी इसको आसानी से डाल सकते हैं और बाहर भी इसको डाल सकते हैं। तो इसकी हम नाप कैसे लेंगे और कटिंग कैसे करेंगे और सिलेंगे कैसे, सारा तरीका मैं आपको बताऊंगी। आप कोई भी साइज़ का इसको रेडी कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो थोड़ा फास्ट रहेगा, ठीक है। सबसे पहले हम नाप ले लेते हैं। तो नाप के लिए हमें इसकी लेंथ लेनी पड़ेगी। तो मिडल पॉइंट पे हमने इंची टेप को रखा है और नीचे नाखून तक हम इसकी लेंथ ले लेंगे। अगर आप हील पहनते हो तो इसमें आप एक इंच प्लस कर लीजिए, ठीक है। तो जितनी भी लेंथ है हमारी फिफ्टी सिक्स आ रही है इसकी लेंथ। और एक लेंथ लेंगे हम इसकी घुटने से ऊपर की, घुटने से हम एक इंच ऊपर लेंगे जो हम यहाँ पर हमारी फ्रिल लगेगी, ठीक है। तो जितना भी आ रहा है, तीसरा नाप हम शोल्डर का ले लेंगे जो साढ़े चौदह इंच का है इनका, और एक हम ब्रेस्ट का साइज ले लेंगे। तो फोर्टी फोर इंच का ब्रेस्ट है और एक साइज हम लेंगे इनका कमर का, जो हमारा इनका साढ़े उनतालीस इंच का है, ठीक है। ये हमने तीन चार नाप लिए हैं सिर्फ इसमें। तो आप अगर बाजू लगाएंगे इसमें तो बाजू मैंने लगाऊंगी, लेकिन मैंने छोटी छोटी बाजू का इसका ऑप्शनल है ये। आप मार्केट से ख़रीदते हैं तो आपको गला छोटा मिलेगा, लेकिन इनको गला मैं बड़ा बना के दूंगी। तो यहाँ से इनको आगे का आठ इंच का नेक चाहिए, तो आपको इंची टेप मिडल में रखना है और स्ट्रेट में आप नाप लीजिए। आप तिरछे में भी नाप सकते हैं। तो मैंने इनको आठ इंच का चाहिए, बैक में इनको दस इंच का नेक चाहिए। तो यहाँ से हमें दस इंच का, ये देखिए आपको मिडल पॉइंट में रखना है और नाप लेना है जितना भी गला आपको चाहिए, ठीक है। तो ये तीन मीटर मैंने अपना अस्तर का पीस लिया है और ये हमारी साड़ी है। तो ये ब्लाउज है इस पर, तो ब्लाउज मैंने अलग कर, कर कट करके रख लिया है, जिसको मैं अपने ऊपर चोली वाले पार्ट में लगाऊंगी, ठीक है। क्योंकि कपड़ा थोड़ा हमारे पास कम है और हैवी साइज है हमारा। और ये बाकी ये साड़ी है हमारी जो पाँच मीटर की थी और आधा मीटर का मैंने इसमें ब्लाउज कट कर लिया। नीचे का पार्ट देख सकते हैं जो मैं फ्रिल में रखूँगी, यहाँ से ये वाला पार्ट मैं फ्रिल में रखूँगी। तो ये साड़ी का यहाँ पे हमारा पल्ला है, पल्ले की साइड से हम पहले सबसे पहले हम इसमें से ढाई मीटर कपड़ा अलग कर लेंगे, क्योंकि जो हमारा पल्ले का रहेगा, ठीक है। तो यहाँ से हम ढाई मीटर नाप लेंगे इसको, जितना भी आपका रहेगा। तो आप अगर ज़्यादा आपका हैवी साइज है, लॉन्ग साइज है, तो आप तीन मीटर भी ले सकते हैं, ठीक है। ढाई मीटर का मैंने यहाँ से इसको कट कर लिया पल्ले की साइड से, और बाकी यह बचा हमारा फैब्रिक, ठीक है। नीचे ये वाला, अब हम अस्तर पे इसको कटिंग कर लेंगे। तो अस्तर को मैंने फोर फोल्ड करके बिछा लिया यहाँ से। तो सबसे पहले हम इसकी लेंथ ले लेंगे। तो लेंथ मैंने इसकी, हम नीचे फ्रिल डालनी है। फ्रिल में हमने अठारह इंच का फ्रिल है इसका, तो फ्रिल माइनस कर देनी है आपको, और बाकी लेंथ ले लेंगे हम। ऊपर से हमने घुटने तक की लेंथ जो ली थी हमने अड़तीस इंच की ली थी, तो उसमें हम अड़तीस में हम एक इंच प्लस कर लेंगे। लेकिन मुझे चोली का पार्ट ऊपर अलग से लेना है इसमें, पर मैं लाइनिंग वाले पार्ट में इकट्ठा ही कट कर रही हूँ। तो अड़तीस इंच लिया, यहाँ से शोल्डर का मैंने लाइन लगा ली है। शोल्डर इनका डीप नेक है, तो यहाँ से मैंने साढ़े छः या सॉरी पौने छः पर मार्क लगाया है शोल्डर का। आर्मोल मैंने इसको छः इंच पर मार्क किया यहाँ से, ठीक है।
और यहाँ से भी हम छः इंच में ले लेंगे और इस लाइन को स्ट्रेट कर देंगे यहाँ पर। स्ट्रेट करने के बाद चेस्ट लाइन इनकी ले लेंगे हम। तो चेस्ट लाइन इनकी चौवालीस था तो उसका चौथा पार्ट मैंने ग्यारह इंच का लिया है। तो नेक डीप है तो मैंने कुछ भी लूजिंग ऐड नहीं करी है, ठीक है। तो यहाँ से हम कमर का साइज़ ले लेंगे। कमर मैंने इसकी सत्रह इंच की या अठारह इंच अठारह इंच की हम लेंगे क्योंकि मुझे ऊपर थोड़ा कपड़ा कम है, इस वजह से आप सोलह इंच की भी ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम कमर का साइज़ लगा लेंगे तो साढ़े उनतालीस था हमारा। तो साढ़े उनतालीस में आपको दो इंच प्लस कर लेना है। दो इंच प्लस करके जितना भी आएगा चौथा पार्ट आपको कर देना, निशान लगा देना, आपका जितना भी साइज़ है, ठीक है। उसके बाद हम एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेंगे डेढ़ इंच का, आप चाहे तो दो इंच का भी ले सकते हैं और इसको हम स्ट्रेट यहाँ से इसको तिरछा करके मिला देंगे। हिप का साइज़ इसमें नहीं लगेगा क्योंकि हमारा ए शेप में मैंने इसको लिया है यहाँ पर और एक्स्ट्रा मार्किंग हमने कर ली है। आर्मोल के हमने मिडल में निशान लगाया, यहाँ से हमने एक इंच का निशान लगाया और पहले हम निशान लगा लेंगे यहाँ पर। ये देखिए आर्मोल के अगली कटिंग और पिछली कटिंग का निशान लगा लेंगे। तो फुल प्रोसेस मैंने आपको बता रखी हूँ क्योंकि हमने नाप भी कैसे लेना है और आपको नाप लेने का भी तरीका मैंने बता दिया है और stitching का भी बता दूँगी और ये हमारी कटिंग का है, ठीक है। मार्क हमारे पूरे हो चुके हैं। यहाँ से हम गले का लगा लेंगे। गले का ब्रॉड मैंने ढाई इंच लिया है और नेक हमारा आठ इंच था तो यहाँ से मैंने आठ इंच ही लिया है, इसको साढ़े आठ भी ले सकते हो, ऊपर आधा इंच आपका सिलाई में जाएगा, ठीक है। तो इसका बॉक्स बना लेंगे और शेप दे देंगे हम नेक की। तो हमारा ये पैटर्न रेडी हो चुका है। फोर फोल्ड हमने कर रखा था, इसको कट कर लेंगे यहाँ से। तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी तो इसलिए थोड़ा मैंने फास्ट बताया है इसको। दोनों पार्ट को हमने इकट्ठे ही कट कर लेना है और पिछली कटिंग से मैंने आर्मोल से कट किया है, इसको अगली कटिंग से कट नहीं करना, ठीक है। इसको एंड तक हम कट कर लेंगे यहाँ से। कट करने के बाद ये हमारी अगली कटिंग हमने करनी है तो एक पार्ट को हटा देंगे और अगली कटिंग को हम कर लेंगे जो हमारा फ्रंट पार्ट में रहेगा। और पीछे की साइड भी आपको नेक रेडी कर लेना है, ठीक है। तो ये दोनों पार्ट हमने रेडी कर लिए है। यहाँ से हमने इसका नाप लेना है, चोली का जितना भी साइज़ आ रहा था तो ये हमने चोली के लिए जो अलग किया था ब्लाउज का पीस, इसको हम फोर फोल्ड कर लेंगे। पहले एक बार फोल्ड किया, फिर से एक बार फोल्ड कर लेंगे इसको, तो हमारे दोनों पार्ट इसमें से निकल जाएँगे, तो हमारा कपड़ा सेव हो जाएगा, ठीक है। अब हम लाइनिंग वाला पार्ट लेंगे और इसको रखेंगे। यहाँ तक हमारा कमर का साइज़ आ रहा है, यहाँ तक हमने निशान लगा लेना है, ठीक है। निशान लगाने के बाद हम इसको कट कर लेंगे। फोर फोल्ड हमने कर लिया है और फोल्ड वाली साइड ही इसको रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम कट करके हमने पिछली कटिंग से इसको कट किया, ठीक है। यहाँ से इसको कट करके निकाल लेंगे, इस एक पार्ट को हटा देंगे यहाँ से और लेंथ जो हमारी जितनी थी हमने निशान लगा के इसको कट कर देना यहाँ से। और यहाँ से एक पार्ट को उठा लेंगे और यहाँ से इसको अगली कटिंग अब हम कर लेंगे एक पार्ट की जो हमने अस्तर वाले में भी करी थी हमने, क्योंकि पिछले पार्ट में हमने पिछली कटिंग करी थी, अब इसमें अगली कटिंग करके इस पार्ट को हम कट करके निकाल देंगे, ठीक है। दोनों पार्ट हमारे रेडी हो गए। तो अब ये इस पार्ट को हम जितना भी फैब्रिक बचा है यहाँ पर रखेंगे, इसको फोल्ड करके हमने फोल्ड कर लिया है इसको और फोल्ड वाली साइड से कमर से जो नीचे हमारे चोली का था हमने निकाल लिया है, नीचे वाला पार्ट हम इसको निकाल लेंगे। तो इस तरीके से हम कट करेंगे तो हमारा कपड़ा थोड़ा सेव ज़्यादा होगा क्योंकि हमारा हैवी साइज है और साढ़े पाँच मीटर की साड़ी है, हमारे पास ज़्यादा फैब्रिक नहीं है। तो इस नीचे का पार्ट हमने कट कर लिया। अब एक बार फिर से फोल्ड करेंगे हम इसी को और इधर की साइड से ही जो हमने पार्ट कट किया है उसी, उसी पार्ट को हम फोल्ड वाली साइड पर रखेंगे और कट कर लेंगे। तो दोनों पार्ट हमारे कट होकर रेडी हो हो चुके हैं, ठीक है। तो ये देखिए हमारा नीचे वाला पार्ट है और ये हमारा ऊपर वाला चोली वाला पार्ट है और ये हमारा मेन लाइनिंग वाला पार्ट है, ठीक है। अब हम इसकी stitching भी सीख लेंगे। तो stitching के लिए पहले अभी हम एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी आपको, ये हमारा frill वाला पार्ट रहेगा। तो frill के लिए पहले हम कपड़ा कट कर लेते हैं। नीचे हमने frill का इसको हम फोर फोल्ड, जितना भी फोल्ड होगा हम फोल्ड करके इसको cutting करेंगे ताकि हमारा अच्छे से बराबर करके कट होगा, ठीक है। यहाँ से हमने इसको अच्छे से फोल्ड कर लिया, तीन चार बार फोल्ड करने के बाद यहाँ से नाप लूँगी मैं इसको। तो 19 इंच की हम बेल्ट रख रहे हैं क्योंकि हमारी सिलाई में जाएगा, नीचे से हमारा सिलाई में नहीं जाएगा क्योंकि नीचे हमारा करने वाला पार्ट है। नीचे आप इसमें लेड अटैच कर सकते हैं, लेस अटैच कर सकते हैं। तो मुझे लेस नहीं चाहिए क्योंकि मैंने करने वाला पार्ट नीचे की साइड रख लिया, ठीक है। इसको कट कर देंगे, यहाँ से कट कर लिया हमने। इसको ओपन करके मैं दिखा दे दिखा देती हूँ। ये देखिए इतना सारा आपका ये frill वाला पार्ट रहेगा। तो हमारे पास थोड़ा सा फैब्रिक और बच रहा है तो इस इसको भी हम जोड़ डाल लेंगे अपनी लेस वाले में ही, ठीक है। तो यहाँ भी उन्नीस इंच का हमने मार्क लगा लिया यहाँ पर लेंथ में और इसको हम frill वाले में जोड़ लेंगे ताकि हमारी frill और बड़ी हो जाएगी, क्योंकि जितनी हमारी frill रहेगी तो उसमें अच्छे से आपका गेटअप आएगा यहाँ पर। ये देखिए अब मैं नाप के बता देती हूँ, हमारी टोटल हमारी चार मीटर की frill बैठी है, तो हमारे बहुत अच्छी इसमें झलर बनेगी इसमें से नीचे जाकर। तो ये देखिए हमने अल, अलग से frill को उसको कट कर लिया, तो आपको भी ऐसे ही कट कर लेना है अगर आपके पास कम कपड़ा है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हम दो साड़ियों में से कैसे इसको बनाएंगे। अभी हमारे पास एक साड़ी है, तो करने वाला पार्ट जो है हमारा नीचे आप देखिए ये नीचे की साइड आएगा हमारा, ठीक है। ये जो हमने जोड़ लगाया ना इसका भी ध्यान रखना है आपके कि नीचे की साइड हमारे दोनों करने वाला पार्ट है, तो हम लेस भी अटैच कर सकते हैं, हमें लेस नहीं चाहिए लेकिन, ठीक है। तो ये वाला पार्ट हमारा चोली वाला पार्ट ऊपर वाला रहेगा और ये नीचे का पार्ट रहेगा। मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए ये दोनों पार्ट हमने जैसे कट किए हैं क्योंकि कपड़ा हमारे पास कम था। अब हमने जो चोली वाला पार्ट और नीचे वाला जो पार्ट हमने कट किया था इसको हम सिल लेंगे पहले। तो इसको हमने सीधा रखा है और चोली वाले पार्ट को हम उल्टा रख लेंगे ऊपर से। ये हमारा चोली वाला पार्ट है ऊपर से। हम हम हमारे पास कपड़ा कम था, अगर आपके पास सेम कपड़ा है तो आप एक ही कपड़े में इसको पूरा कट कर सकते हैं, आपको चोली वाला अलग से जोड़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मेरे पास कपड़ा कम था तो मैंने चोली वाला अलग से जोड़ा है इसमें। तो चोली वाले पार्ट को हमने इसमें अटैच कर लेना है, दोनों पार्टों को आगे से भी और पीछे से भी, ठीक है। ऊपर हम एक टॉप स्टिच लगा देंगे यहाँ पर। यहाँ पर हमारा चोली वाला साइड है, मार्जिन को हमें चोली की साइड ही करना है ताकि आपकी फिनिशिंग अच्छे से आएगी। तो दोनों पार्ट को हमने आगे पीछे पार्टों को रेडी कर लेना है, ठीक है। तो ये हमारा एक पार्ट रेडी हो चुका है। अब इसको आपको अस्तर पर अटैच कर लेना है। तो ये हमारा लाइनिंग वाला पार्ट है, ठीक है। और नीचे हमने सीधा रखना है, उसको हमने लाइनिंग देखिए हमने अटैच कर ली है। तो लाइनिंग आपको भी अटैच कर लेनी है यहाँ पर। अब हम इसका गला रेडी कर लेंगे। तो गले को आपको कपड़े पे अच्छे से सिल लेना है, जितना भी आपकी नेक की लेंथ है तो आप इसको ऐसे भी सिल सकते हैं। अगर मोटा कपड़े आप यूज कर रहे हैं तो आप बिना बुकरम के भी इसको बना सकते हैं, लेकिन मेरा कपड़ा पतला है तो ये कप क्योंकि इसके कपड़े की जो लुक होती है हमारी साड़ी के पतले कपड़े में ही अच्छी आती है, ठीक है। एक्स्ट्रा पार्ट को हम कट कर देंगे और इसका सेंटर मार्किंग कर लेंगे, नोच लगा लेंगे ऊपर से, और जो हमने तैयार किया है उसका भी सेंटर मार्क कर लेंगे और पिनअप कर लेंगे अच्छे से। पिनअप करने के बाद हमने गले को स्टिच कर लेना है चारों तरफ से।
बुकरम पे आपकी सिलाई नहीं आएगी, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बुकरम की बिल्कुल साइड साइड में आपको राउंड में ही सिलाई लगानी है, जो भी आपकी शेप है उसी में आपको सिलाई लगा लेनी है। अच्छे से पहले आपको पिन अप करके रख लेना है। ये अब देखिए सिलाई जो हमने लगा ली है, एक पैर का मार्जिन छोड़ेंगे, एक्स्ट्रा पार्ट को सारे को हम कट कर देंगे और छोटे छोटे नॉचेज लगा लेंगे इसमें बीच में। नोच लगाने के बाद एक टॉप स्टिच कर देंगे हम, जो हमारा मार्जिन है पट्टी की साइड रहेगा और इस पर पट्टी पर हम एक टॉप स्टिच कर देंगे फिनिशिंग के लिए और आपकी पट्टी ना निकले। दोनों पार्टों को आपको ऐसे ही रेडी कर लेना है, आगे का भी पीछे का भी मैंने रेडी कर लिया है। दोनों पार्टों को रेडी करने के बाद देखिए हमने इसको आपस में इसके शोल्डर को पहले ज्वाइंट कर लेंगे। तो दोनों पट्टी को मिलाते हुए आपको शोल्डर को ज्वाइंट कर लेना। तो एक शोल्डर मैंने ज्वाइंट कर लिया, दूसरे शोल्डर को भी हम ऐसे ही ज्वाइंट कर लेंगे यहाँ से। तो शोल्डर हमने ज्वाइंट करने के बाद हम इसकी साइड की फिटिंग करेंगे, ठीक है। तो हम दोनों साइड में हमने फिटिंग नहीं करी है। पहले मैं ये आपको बता देती हूँ, हमारा पल्ला वाला साइड है जो हमने पल्ला कट किया था ढाई मीटर का, तो दोनों साइड में आपको सिलाई लगानी है या पीको करनी है आप कर सकते हैं। तो बाजू आपको रेडी कर लेनी है, बाजू लगानी है तो ये हमारा frill वाला पार्ट है, ठीक है। Frill वाले पार्ट को मैंने आपको बता दिया था, हमने एक पार्ट एक्स्ट्रा अलग से कट किया था तो इसको हम जोड़ लेते हैं यहाँ से। जो हमने एक्स्ट्रा पार्ट अलग से कट किया था उसको Frill में हमने जोड़ लेना, ठीक है। तो हमने इसको जोड़ लिया है करनी से करनी मिलाकर, तो ये हमारी Frill तैयार हो चुकी है, पूरा हमारा Frill का कपड़ा। तो आप पहले हम इसकी Frill तैयार कर लेते हैं। Frill बनाने का तरीका देखिए, आप सुई से भी इसकी Frill बना सकते हैं और आप हाथ से ही बना सकते हैं। तो मैं हाथ से इसका बनाऊंगी छोटे छोटे Frill लेते हुए, चाहे आप कच्चा करके भी धागे को खींच के भी आप Frill बना सकते हैं। Frill आपके ऊपर है, आप जैसी Frill बनाना चाहते हैं, ठीक है। तो मैं इसको हाथ से ही सेट करते हुए Frill बना लूँगी। और Frill की, Frill की जो हमारी चौड़ाई रहेगी ना, वो आपका जो हमने सूट ऊपर का सिला है उस घेरे के बराबर आनी चाहिए, ठीक है। ये Frill मैंने देखिए रेडी कर लिया है यहाँ पर। अगर Frill आपको कम कर कम लगे तो आप हल्का सा कट करके इसमें फिर से जोड़ सकते हैं इसको, ठीक है। ये हमारा नीचे वाला पार्ट है जो हमने सूट ऊपर का सिला था, इसका बॉटम पार्ट के पहले हम साइड की सिलाई कर लेते हैं सूट की। जो हमने सिलाई करते वक्त एक चीज़ और बताना चाहूँगी मैं आपको, सिलाई लगाएंगे यहाँ पर जो फिटिंग पॉइंट हमने लगाया था वहाँ से हमने सिलाई लगाना स्टार्ट करी है। तो हमारा कमर का निशान रहेगा यहाँ पर, यहाँ पर आपका कमर का निशान है। ये देखिए कमर से हमने पाँच या साढ़े पाँच जैसे भी आपका आ, कमर का साइज रहता है, तो साढ़े पाँच पर मैंने एक मार्क लगाया, ठीक है। साढ़े पाँच पर मार्क लगा के पहले यहाँ तक हम इसको सिल लेंगे। तो सिलना वही फिटिंग पॉइंट में ही है आपको। और एक हमने लूप लगाना है यहाँ पर, क्योंकि लूप का क्या फ़ायदा रहेगा, और हमारे एक पल्ले में एक बटन लगाएंगे हम, तो आप इसको गाउन के तरीके से ही पहन सकेंगे और साड़ी के तरीके से ही पहन सकेंगे। तो हमने लूप लगा लिया यहाँ पर, एक अंदर से इसको पक्का कर लेंगे और पूरा हम कोने तक इसको सिल लेंगे यहाँ पर जहाँ जितनी हमारी फिटिंग थी, ठीक है। कोने तक सिल लिया हमने, एक पार्ट हम एक साइड से हम सिलेंगे नहीं, इसको एक साइड से सिला है। अब यहाँ पर हम एक एक्स्ट्रा सिलाई लगा देंगे।
आपका ढीला टाइट करने के लिए, ठीक है। हमने एक एक्स्ट्रा सिलाई इसमें लगा दी है। एक्स्ट्रा सिलाई लगाने के बाद जो हमने फ्रिल रेडी करी है, अब हम उसको स्टिच करेंगे। तो हमने एक साइड से हमने सिला नहीं था बॉटम पार्ट से, तो यहाँ से बॉटम पार्ट पर हमने देखिए सीधा रखा है उसको, फ्रिल को हमने ऊपर से उल्टा रखा है और यहाँ से कोने से हम अटैच करना अटैच करेंगे इसको फ्रिल को। और अगर आपको दिखे कि आप फ्रिल आपकी हल्की मोटी छोटी हो रही है तो आप बीच में से धागे को तोड़ भी सकते हैं, ठीक है, जो आपने प्लेट लगाई है। और अच्छे से इसको आपके पूरे पार्ट में, बॉटम पार्ट में फ्रिल अच्छे से एडजस्ट हो जाए, आपको इस तरीके से करना है। चाहे आप कच्चा भी करके कर सकते हैं, ठीक है। मैंने फ्रिल देखिए इसमें जोड़ लिया, आपको भी ऐसे फ्रिल को जोड़ लेना है। फ्रिल को जोड़ने के बाद ये देखिए मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। फ्रिल को जोड़ने के बाद हम आप दूसरी साइड से जो फिटिंग की सिलाई है वो लगा देंगे, क्योंकि अगर हम दोनों साइड पहले ही फिटिंग की सिलाई लगाए थे तो हमें फ्रिल जोड़ने में थोड़ी दिक्कत आती। अब हम दूसरी साइड में सिलाई लगा देंगे। एक बात और बताना चाहूँगी, नीचे यहाँ पर मैंने फ्रिल लगाई है, वहाँ पर मैंने तीन मीटर का जो कपड़ा था उसके नीचे से थोड़ी सी लाइनिंग वाला पार्ट रखा है ताकि जो हमारा ट्रांसपेरेंट ना लगे, पतला कपड़ा होता है क्योंकि। तो ये देखिए आप Gown style में भी पहन सकते हैं, साड़ी स्टाइल में भी पहन सकते हैं इसको। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलिए। और नेक्स्ट वीडियो मैं लेके आऊँगी जो हमारा दो साड़ियों से बनाएंगे और कॉम्बिनेशन हम कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बताऊँगी। तो वो किस लिए, क्योंकि हमें उसमें ज़्यादा कपड़ा मिल जाएगा, ठीक है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।